गुड आफ्टरनून एवरीवन, स्वागत है आप सभी का doubtnut की Chemistry की class में। एक सेकंड, एनिमेशन शुरू कर देते हैं। doubtnut की Chemistry की class में मेरा नाम है स्वाति और चैप्टर चल रहा है हमारा एसिड BASES AND SALTS, और जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं दैट इज सॉल्ट। ठीक है, सो अपन लोगों ने, अ, सॉल्ट के बारे में कौन से कौन से सॉल्ट डिस्कस कर लिए। कॉस्टिक सोडा के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि भाई एसिडिक सॉल्ट, बेसिक सॉल्ट क्या होते हैं और किसी चीज़ को देखकर मुझे कैसे पता चलेगा कि ये एसिडिक सॉल्ट है या बेसिक सॉल्ट है, पानी ऐड करने का प्रोसेस। सो ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उसके बाद फिर हमने ब्लीचिंग पाउडर के बारे में भी डिस्कस कर लिया था और हमने थोड़ा बहुत बेकिंग सोडा के बारे में भी डिस्कस कर लिया था। ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं। तो अगर आज की class में कोई भी नया बच्चा आ रहा है, ठीक है, या तो जो पहली बारी पढ़ रहा है इसको, या जो भूल गया है, मतलब कि हमने क्या पढ़ा था क्या नहीं पढ़ा था, सो एक बारी रिकॉल कर दिया है मैंने कि ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अगर इस पार्ट से आपका कोई डाउट है, छोटा मोटा डाउट होगा तो मैं पूरी कोशिश करूंगी क्लियर करने की। बट बेटा अगर आप कहोगे कि मैम पूरा को पूरा प्रोसीजर समझा दो, प्रोसेस समझा दो, तो टाइम लग सकता है। सो आई वुड सजेस्ट कि इस class से पहले आप पिछला टॉपिक ज़रूर देख ले, बिकॉज फिर जो हम आज की class में डिस्कस करेंगे वो आपको समझ में नहीं आएगा, बिकॉज आज की class में हम आगे चलेंगे और वो बहुत ज़्यादा यूजलेस होगा अगर मैं कल की ही चीज़ को वापस से दोहरा रही हूँ, क्योंकि फिर उस हिसाब से हमारी प्रिपरेशन जो है आगे नहीं बढ़ पाएगी। ठीक है, तो कोई भी समझ नहीं आया रिपीट कर दो, ऐसी स्पैमिंग नहीं करेगा, क्योंकि अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर कंप्यूटर जी आप लोगों के जो, अ, उसको टाइम आउट कर देंगे। सो अगर कोई भी बच्चा फालतू की स्पैमिंग करेगा या फालतू की परेशानी करेगा उसको टाइम आउट करा दिया जाएगा और फिर दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, आप लोगों के डाउट नहीं आ पाएंगे। सो आई वुड सजेस्ट प्यार से आराम से डाउट पूछो, जो जेन्युइन डाउट है वो तुम्हारा क्लियर कर दिया जाएगा, बट बदतमीजी किसी भी हिसाब की बर्दाश्त नहीं होगी। एक दूसरे के हाल चाल नहीं पूछने हैं, हेलो हाय नहीं करनी है। आई बात समझ में? तो फटाफट से class शुरू करते हैं अब हम लोग अपनी। ठीक है, अच्छा अरे हाँ सॉरी, क्विज भूल गई थी बच्चों का, आज आपका क्विज है। सो, uh, class की शुरुआत में हर बारी हमारा क्विज होता है, तो अभी भी आपका क्विज लगा देते हैं। ठीक है, तो आपके पहले क्विज का पहला क्वेश्चन आप सभी की फ़ोन की स्क्रीन पर आता है ये, which of the following can show colour change in litmus paper? इनमें से कौन सा कलर चेंज शो करता है लिटमस पेपर पे? Dry HCl gas, dry H2SO4, HCl gas या फिर ऑल ऑफ दी अबव।
जल्दी बताइए, जल्दी बताओ बेटा। अगला question, which acid is present in tomato या टोमेटो, टोमेटो टमेटो, कौन सी? ऑक्सैलिक, टार्टरिक, सिट्रिक या फिर all of the above? Oxalic, tartaric, citric या फिर ऑल ऑफ द अबव? जल्दी बताओ। क्लियर? चलिए तो जल्दी से अब आगे चलते हैं, ठीक है। और जिन बच्चों की आज फर्स्ट class है उनको ना नहीं समझ में आ रहे होंगे ये जो क्विज के क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे हैं, तो परेशान नहीं होना है, ठीक है। धीरे धीरे जब इस चैप्टर को हम दोबारा से पढ़ेंगे ना बाद में आपको आती रहेंगी चीज़ें समझ में, या फिर आप पुराने, अ, जो हमारे लेक्चर्स हैं वो लेक्चर्स देख लो तो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा, अ, समझ में आ जाएंगी। Which of the following can show colour change in litmus paper? अब लिटमस पेपर में कलर चेंज कौन शो करता है? या तो कोई एसिड हो या तो कोई बेस हो। यहाँ पे तीनों ऑप्शंस में मुझे एसिड गिवन है, बट डिफरेंस क्या है? यहाँ पर ड्राई एच सी एल गिवन है, यहाँ पर dry H two S O four है, और कलर चेंज शो करने के लिए उस चीज़ को वेट होना चाहिए, बिकॉज पानी की ज़रूरत होती है अगर किसी एसिड को अपना एसिडिक बिहेवियर, अ, दिखाना है तो जो एच सी एल गैस होगी वो शो करेगी, but dry H C L gas and dry H two S O four नहीं शो करेंगे क्योंकि वो सूखे हैं तो वो अपना एसिडिक कैरेक्टर शो नहीं कर पाएंगे। अगला है टमाटर के अंदर कौन सी एसिड प्रेजेंट रहती है? तो टमाटर के अंदर कौन सी एसिड प्रेजेंट रहेगी, सिट्रिक या फिर ऑक्सैलिक? टमाटर खट्टा होता है तो हमें टमाटर, अ, सुनकर ऐसा लगता है कि यार टमाटर खट्टा है और हर एक खट्टी चीज में सिट्रिक एसिड होता है तो इसमें भी सिट्रिक एसिड होगा। टमाटर में प्रेजेंट रहता है आपका oxalic acid. So what is your correct option? Option A, oxalic acid. ठीक है, चलो तो फिर अब हम लोग एक बारी जल्दी से अनाउंसमेंट देख लेते हैं। doubtnut में क्लास टेंथ का एक नया वीआईपी कोर्स शुरू हो रहा है। जो ये कोर्स है इसके बहुत सारे फायदे हैं जो आप अपने सामने देख सकते हैं। इस कोर्स में आपको क्या मिलेगा, छः, अ, हफ्ते में छः दिन आपकी ये class होंगी, दिन की तीन classes होंगी, होमवर्क, नोट्स, स्लाइड और टेस्ट आपको मिलेंगे, वीकली मोटिवेशन होगा, गाइडेंस सेशन होगा, रेफरेंस बुक्स दी जाएंगी आपको और ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड होगी। इस कोर्स में आपको ये सारी की सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी। ये होंगे आपके Physics teacher, Chemistry teacher, Biology teacher, Maths teacher, English teacher and social science teacher.
इस कोर्स की फीस होगी छः हज़ार रुपये, एक साल का पूरा कोर्स होगा, सारे सब्जेक्ट्स इसमें कवर होंगे। कोर्स के बारे में और जानकारी चाहिए तो इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर लेना या फिर नीचे जाके कमेंट कर देना। नीचे जो आपका कमेंट सेक्शन होता है वहाँ पे जाके कमेंट कर देना। अभी कंप्यूटर जी एक पोल रन करेंगे, जल्दी से उस पोल को अटेम्प्ट कर लेंगे हम कि क्या आप class 10 बोर्ड वीआईपी कोर्स को ज्वाइन करना चाहेंगे, तो हाँ या ना में अपना जवाब लिख देना, ठीक है? जल्दी से बताओ। डन? चलो तो फिर शुरू करते हैं। आ, शुरू करने से पहले थोड़े बहुत क्वेश्चंस लगा लेते ताकि मुझे पता चले कि जो सॉल्ट है वो आपको समझ में आ रहा है या नहीं प्रॉपर से। तो चार सवाल लगाएँगे हम लोग, बढ़िया तरीके से बताना है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। Name the ions, name the ions present in the following salts, name the acid and base from which they can be obtained. चलो नेम तो मैंने लिख दिया, magnesium sulphate, sodium carbonate, potassium chloride. अब मुझे ये बताओ मैग्नीशियम सल्फेट जो है वो किससे बनता है, कौन से दो आयंस से मिलके बनता है? सोडियम कार्बोनेट कौन से दो आयंस से मिलके बनता है? पोटेशियम क्लोराइड कौन से दो आयंस से मिलके बनता है? उसके बाद फिर एसिड और बेस बताना, ठीक है? आप लोग बताओ, इतने मैम अपना चश्मा साफ कर लेती है। जल्दी, स्पैमिंग नहीं करेगा कोई किसी तरीके की। अगर कोई इस class को पहली बार ही ले रहा है तो बेटा जो मैं पढ़ा रही हूँ कुछ समझ में नहीं आएगा तुम्हारे, तो इत्मीनान से बैठो, जो बता रही हूँ बस वो समझो, ठीक है? सब कुछ नया नया होगा आपके लिए तो होता है ऐसा, तो जितना बता रही हूँ जो बता रही हूँ उसे समझो। अब मैग्नीशियम सल्फेट देखो, मैग्नीशियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? M G S O four. अब मुझे ये बताओ मैग्नीशियम सल्फेट में कौन से कौन से आयंस प्रेजेंट होंगे? बड़ा ही आसान है, एक तो M G two plus ion होगा और एक S O four minus two ion होगा। ये दो आयंस प्रेजेंट होंगे, नाइन्थ class में पढ़ा है हमने। और जिसको ये आयंस बनाने नहीं आते हैं पिछली classes जाकर देख लो बेटा, उसमें प्रॉपर इलेबोरेट तरीके से मैंने समझाया है, ठीक है। अब मुझे ये कैसे पता चलेगा कि M G S O four कौन से एसिड और कौन से बेस से बना है? इसके लिए हम एक ट्रिक यूज करते हैं। वो ट्रिक क्या होती है कि भाई हम इसमें डाल देंगे पानी, ठीक है। अब पानी दो आयन से बना है, पानी के आयन्स कौन से कौन से हैं? H प्लस है और OH माइनस है, ठीक है। अब रोमियो जूलियट कॉन्सेप्ट लगाना है हमको। रोमियो जाएगा जूलियट के पास क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव के पास जा रहा है, वैसे ही जूलियट जाएगी रोमियो के पास। तो H और SO4 मिलकर क्या बना लेंगे? H two S O four.
Mg और OH मिलके क्या बना लेंगे, MgOH होल ट्वाइस। तो अब इसमें मैंने दो चीजों का आंसर देख लिया कि भाई मैग्नीशियम सल्फेट जो है वो दो आयंस का बना हुआ है, Mg2+ का एंड SO4 का, और मैग्नीशियम सल्फेट सॉल्ट बनाने के लिए कौन सा एसिड और कौन सा बेस मिला था वो भी मैंने देख लिया, H2SO4 and MgOH whole twice. आई बात समझ में? आई बात समझ में? क्लियर है या नहीं? अगर क्लियर है तो थम्स अप दिखाओ, क्लियर नहीं है तो रेज हैंड करो, दैट्स इट। क्लियर है? ठीक है, ऐसे ही हम सोडियम कार्बोनेट का करेंगे। What is sodium carbonate? Sodium carbonate is Na2CO3। अब जो Na2CO3 है उसमें कौन से कौन से आयंस प्रेजेंट है, जिसको ये नहीं समझ में आया वो ये वाला देख लो। इसमें एक Na प्लस प्रेजेंट है आपका और CO3 माइनस टू प्रेजेंट है। ये जो आयंस है ना, ये आपको बेटा खुद से ही बनाने सीखने पड़ेंगे, बिकॉज नाइन्थ class में we already do that. Okay, Na plus है एंड CO3 माइनस टू है। अब इसमें भी वैसे ही करो, इसमें हम डालेंगे H2O, और ये जो चीजें मैं आपको बता रही हूँ ना, इसमें हम डालेंगे H2O, ये रफ में करना है अपने एग्जाम में, ठीक है। हमें एग्जामिनर को ये अपनी ट्रिक नहीं दिखानी है, हमें ये रफ में करना है। एग्जामिनर को फर्क पड़ता है बस फाइनल आंसर से, ठीक है। तो एग्जामिनर को ये सारी चीजें करके नहीं दिखानी है, ये रफ में करना है बेटा, ओके। अब इसमें है H प्लस और OH माइनस, रोमियो जूलियट रूल लगा दो, कहीं तुम पेपर में लिखा हो कि मैम ने कहा था रोमियो जूलियट रूल लगा दो, बेटा तुम खुद तो जूते खाओगे, मेरे को भी पढ़वाओगे, ठीक है। तो क्या होगा, H प्लस जाएगा इसके पास, ये जाएगा इसके पास, यहाँ पर क्या आ जाएगा अब हमारे पास, we are going to get NaOH and H2CO3, ठीक है। ये होगा मेरा बेस और ये होगी मेरी एसिड। क्लियर है? उसी तरीके से आप पोटेशियम क्लोराइड का भी निकाल लो, KCl, इसका भी ऐसे होगा, K प्लस होगा, Cl माइनस होगा, इसमें डाल दिया पानी, पानी में होता है H प्लस एंड OH माइनस, ये जाएगा इसके पास, ये जाएगा इसके पास, KOH और HCl। क्लियर है? कंप्यूटर जी देखिए, बच्चे लोगों को कंफ्यूजन उठ रही है कोई, या कोई बच्चा परेशान है या नहीं, सभी को क्लियर है ना? ठीक है, अब ध्यान रखना H2CO3 तुम्हारा वीक एसिड है, NaOH स्ट्रॉन्ग बेस है, तो Na2CO3 बेसिक सॉल्ट होगा। उसी तरीके से MgSO4 एक स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके बना है, तो ये न्यूट्रल सॉल्ट होगा।
KCl भी स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके बना है, तो ये क्या होगा? न्यूट्रल होगा। ठीक है, सो KCl and MgSO4 neutral salt है क्योंकि उसमें एसिड एंड बेस दोनों स्ट्रॉन्ग है। आई बात समझ में? तो स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग के इफेक्ट को कैंसिल कर देगा। सुपर डुपर इजी है। जिस बच्चे को समझ में नहीं आए, आप एक बारी एक काम करना बेटा, class को रिपीट करके देख लिया करो। ऑफ कोर्स अभी मत करना, class के बाद करना, उसको रिपीट करके देखा करो और फिर मुझे बताया करो कि मैम हमें समझ में क्यों नहीं आया, कि मैम हमें ना ये नहीं समझ में आया। और फिर मैं आपसे पूछूँगी बेटा इसमें क्या पॉइंट नहीं समझ में आया। वो कहते हैं ना एकदम मतलब उसकी जड़ तक पहुँचना है, और जड़ तक मैं तब तक नहीं पहुँच पाऊँगी जब तक आप मुझे बताओगे नहीं कि आप एग्जैक्टली फंसे कहाँ पर हो। ठीक है, चलो बेटा आगे चलते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन आपको खुद से करके लाना है, आपको इसको होमवर्क बनाना है अपना। ठीक है, ये होमवर्क होगा आपका। इसमें आपको बताना होगा कि भाई कौन सा, ये हमारे पास चार सॉल्ट है, इनमें से कौन सा सॉल्ट है जो एसिडिक सोल्यूशन देगा। ठीक है, अब जिस सॉल्ट का नेचर एसिडिक होगा ना, वही हमें एसिडिक सोल्यूशन देगा। जिस सॉल्ट का नेचर एसिडिक का क्या मतलब है? अब देखो सॉल्ट किससे बनता है, एक एसिड और बेस मिलके बनता है। अब एसिड अगर स्ट्रॉन्ग है तो सॉल्ट एसिडिक हुआ, अगर बेस स्ट्रॉन्ग है तो सॉल्ट बेसिक हुआ। तो आपको इनमें देखना है कि भाई किस ऑप्शन में एसिड जो है वो स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि जिसका स्ट्रॉन्ग एसिड होगा वही क्या होगा हमारा एसिडिक सॉल्ट। ठीक है, अभी नहीं बताना है आंसर, बाद में। ये होमवर्क है ना, होमवर्क रखो। ऐसा ही सिमिलर ये वाला है आपका होमवर्क। ठीक है, इसमें आपको बताना है कि अल्कलाइन सोल्यूशन कौन सा होगा। अल्कलाइन सोल्यूशन का क्या मतलब है? जो बेसिक इन नेचर होगा, यानी कि वो सॉल्ट जिसमें एक स्ट्रॉन्ग बेस यूज हो रहा है। ओके, ठीक है, होमवर्क है ये, अभी आंसर नहीं बताएगा कोई भी। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। ये भी ऐसा सही है, इसमें बस मैं थोड़ा सा समझा देती हूँ। इसमें लिखा है कि इनमें से कौन सा फेनोप्थलीन को पिंक कर देगा। अब फेनोप्थलीन को पिंक कौन करते हैं, एसिडिक करते हैं या बेस करते हैं? फेनोप्थलीन को पिंक कौन करता है, एसिड करता है या बेस करता है? जल्दी से बताओ। फेनोप्थलीन कलरलेस होता है और उस कलरलेस सोल्यूशन को एसिडिक कौन बनाता है? कलरलेस सोल्यूशन को, सॉरी, कलरलेस सोल्यूशन को पिंक कौन बनाता है? एक बेस। तो अब आपको बस यहाँ पर ये बताना है कि इन ऑप्शंस में से बेसिक सॉल्ट कौन सा है। ठीक है, तो बस ये आपको मैं समझाना चाह रही थी कि डायरेक्टली भी पूछ सकते हैं एसिडिक सॉल्ट बताओ, बेसिक सॉल्ट बताओ, और इनडायरेक्टली भी पूछ सकते हैं एसिडिक सॉल्ट कौन सा है और बेसिक सॉल्ट कौन सा है। क्लियर है? Thumbs up.
क्लियर है सभी को? क्लियर है सभी को? चले चलो एक मिनट, चलो तो बहुत बढ़िया, कंप्यूटर जी कह रहे हैं बच्चों को एब्सोल्युटली क्लियर है। चले आगे चलते हैं अब हम, ठीक है। सो वी हैव डिस्कस्ड, uh, ये क्वेश्चंस वगैरह। Now we are going to discuss baking soda भी हमने बढ़िया तरीके से डिस्कस कर लिया ना। बेकिंग सोडा क्या होता है हमारा, NaHCO3 होता है, कैसे कैसे बनता है, अमोनिया वगैरह भी यूज होता है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है। अब मैंने कल आपको बोला था कि बेटा जो भटूरे होते हैं, समोसे होते हैं, बेसिकली जो मैदा वाली चीज़ें होती हैं उनको फुलाने के लिए हम बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करते हैं। तो केक जो है उसके लिए भी मैं बेकिंग सोडा यूज कर सकती हूँ ना, केक के केस में भी मैं बेकिंग सोडा यूज कर सकती हूँ, क्योंकि देखो जो ये केक है इसको थोड़ा एनहांस करती है। मैम को भी भूख लगी है तो तुम्हें भी भूख लगेगी अब केक को देख के, चॉकलेट वाला केक, ओ माय गॉड। ये देखो अब जो केक है इसमें तुम्हें कहीं कहीं पर ऐसे छेद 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 से दिख रहे हैं ना, तो ये क्यों है? क्योंकि यहाँ से कुछ बाहर निकला होगा। एक प्रोसेस होता है लीवनिंग, लीवनिंग, लीव करना क्या होता है? छोड़ना। तो उसी तरीके से एक प्रोसेस होता है लीवनिंग, ठीक है, उसके कारण ये छोटे-छोटे छेद होते हैं। अब ये छेद किस लिए हो रहे हैं? क्योंकि इसके अंदर ना कार्बन डाइऑक्साइड ट्रैप हो रही थी और वो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल रही थी। तो हम, अ, बेकिंग सोडा, सॉरी, बेकिंग सोडा को यूज कर सकते हैं ना, वही बेकिंग सोडा यूज कर सकते हैं ना इसके लिए भी। हमने जब भटूरे और समोसे फुलाने थे हमने बेकिंग सोडा यूज किया, क्योंकि बेकिंग सोडा क्या होता है, कल ये रिएक्शन पढ़ा था ना हमने कि भाई बेकिंग सोडा क्या होता है, जब ये गर्म होता है ना तो ये टूट जाता है और ये Na2CO3 plus CO2 form करता है, और ये CO2 गैस के कारण ही हमारे भटूरे फूल जाते हैं, हमारे समोसे फूल जाते हैं। तो मैं यही चीज तुमसे पूछ रही हूँ कि भाई अगर केक को फुलाना है तो मैं बेकिंग सोडा यूज कर सकती हूँ या नहीं? अब बहुत से बच्चे बोलेंगे कि नहीं मैम हम नहीं यूज कर सकते, तो ये भी बता दो क्यों नहीं यूज कर सकते हैं। अगर नहीं यूज कर सकते हैं तो क्यों नहीं यूज कर सकते हैं, जल्दी से बताओ क्यों नहीं यूज कर सकते हैं।
क्या रीजन हो सकता है? अब देखो, अ, जैसे सपोज यही मैंने NaHCO3 लिया, इसको ना मैंने केक तो बना रखा होगा ना सभी लोगों ने घर पे केक, मतलब जब लॉकडाउन हुआ होगा तो सभी लोगों ने पक्का घर पे केक बनाने का ट्राई किया होगा। मेरे घर पे भी अवन माइक्रोवेव वगैरह कुछ भी नहीं है, मैंने भी कुकर में बनाया था। तो इनिशियली क्या होता है, हम लोग जब उसका बैटर बनाते हैं तो हम बैटर में मान के चलो मैंने ये बेकिंग सोडा डाल दिया, ठीक है। अब वो बैटर जो है, बैटर क्या होता है जो वो बनाते हैं, मेरे को पता नहीं उसको हिंदी में क्या कहते हैं, मैंने तो जो कुकरी शोज होते हैं उसमें भी बैटर ही बोला था, तो मैं भी बैटर ही बोलती हूँ उसको। तो बैटर में क्या हुआ, हमने ना मस्त उसको घोला घोला घोला, उसके बाद उसको एक छोटे से पतीले में डाल के कुकर के अंदर हमने रख दिया। अब वो फूलता है, केक ना फूलता है, तो उससे हमें पता चल जाता है कि भाई वो पक गया है। इस केस में भी वो फूल जाएगा, बट जो वो केक होगा वो कड़वा होगा टेस्ट में। कड़वा क्यों होगा वो केक टेस्ट में, अगर मैंने बेकिंग सोडा यूज कर लिया उसको फुलाने के लिए? हाँ मतलब, अ, क्यों होगा कड़वा ये बताओ। कुकर में मैंने, या कुकर कढ़ाई लोग कुछ भी यूज करते हैं तो वो फूलने लगता है, वो फूल रहा है, बेकिंग सोडा डालने पर फूलेगा, बट वो कड़वा होगा। उसके कड़वेपन का कारण क्या हो सकता है बताओ जल्दी से, क्या कारण हो सकता है? उस डो के अंदर या उस बैटर के अंदर सेम यही रिएक्शन तो चल रहा होगा कि भाई NaHCO3 टूट रहा होगा इंटू Na2CO3 और ये कार्बन डाइऑक्साइड के कारण वो केक फूल रहा होगा, बट वो केक खाने में तो कड़वा होगा, हमें तो भाई मीठा केक चाहिए होता है। कड़वा इसीलिए है क्योंकि Na2CO3 एक बेसिक सॉल्ट है और बेस कैसे होते हैं टेस्ट में, बिटर, ठीक है। तो मैंने उस बैटर के अंदर NaHCO3 डाला, मिलाया, जैसे ही मैंने उसको गर्म किया कुकर कढ़ाई के अंदर वो फूला और उसने Na2CO3 बना लिया। और Na2CO3 एक बेसिक सॉल्ट होने के नाते कड़वा होता है, तो वो केक जो मीठा टेस्ट करना चाहिए था वो अब कड़वा टेस्ट करेगा। It is going to taste bitter. इसीलिए मैं बेकिंग सोडा यूज नहीं कर सकती हूँ। मैंने एक दूसरी चीज बनाई जिसको मैं कहती हूँ बेकिंग पाउडर। मदद लूँगी मैं बेकिंग सोडा की ही, पर मैं बनाऊँगी मेरा बेकिंग पाउडर। अब बेकिंग पाउडर बनता कैसे है आपका, अब वो भी देख लेते हैं जल्दी से, ठीक है। क्या क्या डालते हो बेकिंग पाउडर में बनाने के लिए? एक हम एसिड यूज करते हैं जिसको हम कहते हैं टार्टरिक एसिड, ठीक है। तो जैसे सपोज मैंने यहाँ पर लिया, नीचे लिख देती हूँ NaHCO3 और यहाँ पर मैंने यूज किया टार्टरिक एसिड। उस टार्टरिक एसिड से मुझे क्या मिलेगा, मुझे H प्लस आयन मिलेंगे, ये हाइड्रोजन आयन्स मिलेंगे। अब रिएक्शन क्या होगा, ये Na plus अलग टूट जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड होगा और H2O यानी कि वाटर बाहर निकलेगा। तो टार्टरिक एसिड के कारण जब मैंने इसको हीट किया, इंस्टेड ऑफ फॉर्मिंग Na2CO3 इसने ये रिएक्शन किया। तो अब इसमें कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, ये कार्बन डाइऑक्साइड फुला रहा है, बट अब Na2CO3 नहीं बन रहा है, यानी कि इस केक को कड़वा करने के लिए कोई भी चीज नहीं बन रही है। क्लियर है सारे बच्चा लोगों को? क्लियर है तो बोलो यस, क्लियर नहीं है तो बोलो नो, जल्दी से। ठीक है, तो Na2CO3 कड़वा होता है because it is basic in nature. जितने भी हमारे बेस होते हैं वो कड़वे होते हैं इन नेचर। क्लियर है सारे बच्चा लोगों को? क्लियर है तो थम्स अप दिखाओ, जिसको नहीं क्लियर है वो रेज हैंड करो, दैट्स इट। चलो बेटा, क्या कह रहे कंप्यूटर जी ये? चलो तुम लोग अपने जवाब दो, इतने मैं पानी पी लेती हूँ, रुको। चलो चलो रुको, तो इतने मैं मम पी लेती हूँ, रुको। चलूँ फिर आगे। चलो तो अब आगे हम बात करेंगे हमारे वॉशिंग सोडा निरमा के बारे में। अब वॉशिंग सोडा होता है बेटा Na2CO3 dot ten H two O. अब अक्सर, मैं नहीं कह रही हमेशा ही होगा, बट अक्सर तुम कंफ्यूज हो जाओगे N A two C O three dot ten H two O and N A H C O three में। कभी तुमसे कोई क्वेश्चन आया, बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन होगा कि भाई वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला बताओ, तो you will get confuse. Options में N A two C O three dot ten H two O भी हुआ और N A H C O three भी हुआ, तो तुम हो जाओगे कंफ्यूज। मैं खुद हो जाती हूँ, तुम्हारी तो क्या ही कहूँ, मैं खुद कंफ्यूज हो जाती हूँ। तो हम ऐसे याद कर लेते हैं, जो वॉशिंग सोडा होता है वो कपड़े धोने में यूज होता है। हमारे घर में जितने भी सर्फ है, रिन है, जितनी भी चीज़ें हैं उन सब में ये वॉशिंग सोडा प्रेजेंट रहता है। और भी चीज़ें होती है बट वॉशिंग सोडा प्रेजेंट रहता है। जब कपड़े धोते हैं तो ढेर सारा पानी चाहिए होता है ना, तो अपने दिमाग में एक ऐसा सा ही शॉर्ट, शॉर्ट ट्रिक या शॉर्टकट बना लो कि वॉशिंग सोडा वो होगा जिसमें 10 मॉलिक्यूल ऑफ पानी होगा, क्योंकि कपड़े धोने में पानी की तो ज़रूरत होती है। कपड़े कैसे धोगे बिना पानी के? तो पानी धोने में कप, सॉरी, कपड़े धोने में पानी की ज़रूरत होती है, तो वॉशिंग सोडा में भी 10 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर होता है। अब बहुत से बच्चे बोलेंगे मैम ये dot ten H two O क्या होता है?
Dot ten H two O का मतलब है कि जो ये Na2CO3 का सॉल्ट है ना, उसके अंदर 10 molecules of water of crystallization present है। अब बोलोगे मैम ये 10 molecule of water of crystallization का क्या मतलब है? पानी जो होता है अक्सर लिक्विड फॉर्म में होता है, बट ऐसे कुछ-कुछ सॉल्ट होते हैं जिनमें पानी क्रिस्टल्स के फॉर्म में प्रेजेंट रहता है। कभी अगर जिंदगी में तुमने कपड़े धोए हैं तो जो कपड़े धोने का, अ, सर्फ होता है या पाउडर होता है उसको उठा के देखते हो वो कंप्लीटली सूखा नहीं होता ना, थोड़ा सा गीला गीला सा होता है, थोड़ा हैवी हैवी सा भी फील होता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर 10 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर प्रेजेंट है क्रिस्टल फॉर्म के अंदर। उसमें 10 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर प्रेजेंट है क्रिस्टल्स के फॉर्म में। क्लियर है? तो Na2CO3 dot ten H two O washing soda होता है। केवल Na2CO3 लिख दोगे तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि केवल Na2CO3 तुम्हारा सोडा ऐश हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है सभी को? तो जब भी पूछा जाए वॉशिंग सोडा, पूरा फॉर्मूला लिखना है। Okay, sodium carbonate can be formed by heating baking soda, यानी कि मैं बेकिंग सोडा हीट करने पर इसको फॉर्म कर सकती हूँ। बेकिंग सोडा को हीट करने पर क्या मिल रहा था बेटा? पीछे ही देखा था ना, पीछे ही मैंने आपको रिएक्शन शो किया था कि भटूरे में जब मैंने NaHCO3 को हीट किया तो मुझे Na2CO3 plus CO2 मिल रहा था और यही CO2 भटूरे को फुला रहा था। अब ये जो Na2CO3 बनेगा, इसमें जब मैं 10 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जोड़ दूंगी तो ये वॉशिंग सोडा बना लेगा। तो जो बेकिंग सोडा है उसको हीट करने पर जो एक प्रोडक्ट बना, उसमें 10 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर डालने पर, उसमें 10 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर डालने पर मुझे वॉशिंग सोडा मिल गया। ठीक है, तो क्या करूंगी अब, Na2CO3 plus ten H two O और मुझे मिल जाएगा Na2CO3 dot ten H two O. Clear है बेटा जी? क्लियर है? अंडरस्टूड है ना? ठीक है, और मैंने आपको ये भी बनाना सिखाया था कि ये कैसे बनेगा, ये कैसे बन रहा था। मैंने बोला था कि बेटा सोडियम कहां से आएगा, NaCl से। हाइड्रोजन कहां से आएगा, वाटर से।
CO3 कहाँ से आएगा? कार्बन डाइऑक्साइड से। मैंने बोला ये तीन चीजें तो तुम फॉर्मूला देख के लिख लोगे, बट एक चीज जो हम अक्सर भूलते हैं, कौन सी चीज है जो मैं यहाँ पर लिखना भूल गई हूँ? जल्दी से बता दे बेटा, कौन सी ऐसी चीज है जो मैं यहाँ पर लिखना भूल गई हूँ? जल्दी, क्या लिखना भूल गई मैं यहाँ पे? क्लोरीन लिखना भूल गई। क्या लिखना भूल गई मैं? जल्दी से बता दे बेटा, क्या लिखना भूल गई? जल्दी। अमोनिया, ठीक है, यहाँ पर आएगा अमोनिया और फिर हमें मिल जाएगा हमारा NaHCO3, फिर जिसको हम हीट करेंगे हमें Na2CO3 मिल जाएगा, फिर Na2CO3 में हम 10 वाटर डाल देंगे और हमें मिल जाएगा हमारा वॉशिंग सोडा निरमा। ठीक है, क्लियर है। अब यूजेस ऑफ वॉशिंग सोडा देख लेते हैं। जो वॉशिंग सोडा होता है हमारा, ग्लास, सोप, पेपर इंडस्ट्रीज में यूज होता है। It is used in the manufacture of sodium compound such as borax. हमारे घरों में वो नहीं होते कॉकरोच को मारने की एक वो दवाई होती है, वो हिट की दवाई आती है, जो छोटे वाली हिट की वो दवाई होती है जो हम खाने में मिला के रखते हैं ताकि कॉकरोच खा ले, उसमें यही बोरैक्स यूज होता है कॉकरोच किलिंग दवाई में। Sodium carbonate can be used as a cleaning agent, of course गाड़ी गुड़ी साफ करने में सर्फ ही तो यूज करते हैं ना हम, या शैम्पू। जैसे मैं जब मेरी स्कूटी साफ करती हूँ तो एक रुपए का क्लिनिक प्लस ले आती हूँ, बाल्टी भर के पानी में घुल जाता है वो, उसे पूरी की पूरी स्कूटी दस बारह गाड़ियाँ और धुल जाती है। ठीक है, सो क्लिनिक प्लस यूज कर लेते हैं अपन लोग। It is used for removing permanent hardness of water. अब जो हमारा खारा पानी होता है, दैट खारा पानी इज because क्योंकि उसमें कैल्शियम एंड मैग्नीशियम के कार्बोनेट्स प्रेजेंट रहते हैं। खारे पानी में बेटा कपड़े नहीं धुल सकते क्योंकि झाग बनेगा नहीं, तो खारे पानी को मीठा तो करना पड़ेगा ही, वरना तो दिक्कत हो जाएगी। तो खारे पानी को हम मीठा पानी कैसे करते हैं? वॉशिंग सोडा मिला देते हैं उसके अंदर। ठीक है, या जो डिटर्जेंट होते हैं, जैसे, अ, अपन लोगों ने ना सोप एंड डिटर्जेंट्स नहीं पढ़े, उसमें हम ये पढ़ते हैं कि यार सोप जो होता है ना वो लेदर नहीं बना पाता, बट वॉशिंग सोडा या डिटर्जेंट जो होते हैं वो झाग बना देते हैं। क्यों? क्योंकि भाई डिटर्जेंट के अंदर तुम्हारा वॉशिंग सोडा होता है और वो वॉशिंग सोडा ही तो उस हार्ड वाटर को सॉफ्ट वाटर बना देता है। इसलिए डिटर्जेंट खारे पानी में कपड़े धो देंगे बट सोप कभी भी नहीं धो पाएँगे। सीधी सी इतनी सी बात है। क्लियर है? चलो तो आगे चलते हैं बेटा। अब पढ़ते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में। बड़ा ही आसान सा और बिल्कुल ही छोटा सा टॉपिक है, इसके में तो कुछ भी नहीं पढ़ना है हमें। बस तुम लोग फंसोगे कहाँ पे वो मैं तुम्हें समझाऊँगी। तुम लोग फंसोगे पीओपी के फॉर्मूला में।
अब वो भी मैं बताऊंगी कैसे फंसोगे, ठीक है। अब इसमें क्या लिखा है, प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है कि भाई जिप्सम को हम हीट करते हैं 373 केल्विन पर, ठीक है। तो जिप्सम को हीट करके दिखाते हैं। जिप्सम क्या होता है बेटा, C A S O four dot two H two O, ये होता है तुम्हारा जिप्सम। इसको हीट करोगे और बेटा हीट भी एक स्पेसिफिक टेम्परेचर तक ही करना है, कहाँ तक, केवल 100 डिग्री सेल्सियस तक। 100 डिग्री सेल्सियस से अगर ऊपर लेकर गए तुम तो क्या हो जाएगा, कुछ और ही बन जाएगा ये, ठीक है। तो केवल 100 डिग्री सेल्सियस तक हीट करना होगा और यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, C A S O four dot half H two O, ठीक है। दो था, दो में से आधा पानी बचा, यानी कि डेढ़ पानी चला गया। तो मैं चाहे उसको ऐसे लिखूं one point five H two O या फिर मैं उसको ऐसे लिखूं three by two H two O, एक ही बात होगी। आधा पानी बचा बस, यानी कि डेढ़ पानी निकल गया हमारा। At higher temperature, gypsum will lose all of its water to form anhydrous calcium sulfate known as dead burnt plaster. पिछले केस में क्या था, केवल N A two C O three को हम कहते थे सोडा ऐश। इसमें अगर मैंने इसको C S O four dot two H two O को हीट कर दिया at a temperature greater than 100 degree Celsius, तो यहाँ पर बन के रह जाएगा केवल सी ए एस ओ फोर और इसको मैं क्या कहूँगी, डेड बर्न्ट प्लास्टर। इसलिए इसको केयरफुली हीट करना होता है, अगर ज़्यादा हीट कर दिया तो बड़ी ही दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। अब तुम मुझे ये बताओ, क्वेश्चन ये है कि इसको मैं क्या कहूँगी, C A S O four dot half water कहूँगी, इसका प्रॉपर नाम क्या होगा पी ओ पी का? अगर कोई तुमसे पूछे कि पी ओ पी क्या होता है, कोई तुमसे पूछे कि पी ओ पी क्या होता है, तो पी ओ पी होता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। जब भी आधा पानी होगा तो हम उसको कहेंगे हेमीहाइड्रेट, ठीक है। So C S O four dot half H two O is hemihydrate. Understood? Understood है ना? और अब इसके बस यूजेस देख लेना, बाकी इसमें कुछ भी नहीं पूछा जाएगा तुम लोगों से। हेमीहाइड्रेट होता है ये हमारा, ओके। और इसको मैं बेटा ऐसे भी लिख सकती हूँ, C A S O four two कर देंगे ना, two C S O four dot H two O, ऐसे लिख सकती हूँ इसको मैं, ऐसे लिख सकती हूँ मैं two C S O four dot H two O. Sense बनता है इसका, बिल्कुल सेंस बनता है। आधा पानी हम कभी भी नहीं दिखाते, वो तो फॉर्मूले में हमने लिख दिया लिख दिया, बट जब भी तुम एग्जाम में देखोगे तो वो two C S O four dot H two O के फॉर्म में भी होगा। इस आधे पानी को हटाने के लिए मैंने इसको इंटू टू किया था, तो अगर पानी इंटू टू होगा तो ये भी इंटू टू होगा। So this is also the formula of पी ओ पी। इन दोनों में तुम्हें पक्का कंफ्यूजन हो रही होगी कि मैम ये फॉर्मूला है या ये फॉर्मूला है, दोनों ही करेक्ट फॉर्मूला है तुम्हारे पी ओ पी के, ठीक है। जिसको समझ नहीं आया वो लिख देना, इसको अपन लोग नेक्स्ट class में लपेट लेंगे, ठीक है। बिल्कुल परेशान होने वाली बात नहीं है। अब इस चैप्टर के ऊपर जो ये हमारा सॉल्ट वाला पार्ट है, इसके ऊपर क्वेश्चंस लगाएंगे हम नेक्स्ट class में। तब तक के लिए मिलते हैं कल की class में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चा लोग।